अब हरतियों को सिस्टम से हटाया गया देश का 2,75,000 करोड रुपया बचाया गया मुझे लगता है गेम चेंजर ये है कि आज 32 करोड से जादा मुद्रा के लोन्स हमारे देश में छोटे छोटे व्यापार छोटे छोटे व्यवसाई शुरू करने के लिए देश के साधारन नागरिकों को मिल चुका है मुझे लगता है गेम चेंजर ये है कि सिर्फ आस्ट्रेलिया में प्रधान मंतरी को बॉस की उपादी नहीं दी बलकि दो राश्ट्रों के युद्ध को विराम दिया गया क्योंकि हिंदुस्तान का प्रधान सेवक चाता था कि हिंदुस्तानी सुरक्षित अपने घर लोट सके मुझे लगता है गेम चेंजर ये है कि जिस हिंदुस्तान ने कभी वैक्सीन की लाइन में अपने आपको पाया वो हिंदुस्तान कोविट की वैक्सीन अपने देश में बनाए, 220 करोड वैक्सीन की जोजिस टेकनोलोजी के लिए अपने देशवासी को पहुंचाए और 160 देशों में वैक्सीन मेत्री के नाम से वो वैक्सीन और फार्मसीटिकल उपलब्द कराए गेम चेंजर ये भी है कि जो अर्थ व्यवस्था दसवे पाइदान में थी, वो मात्र नौ वर्षों के अवदी में पाँचवे पाइदान तक पहुँच गई है मुझे लगता है गेम चेंजर ये भी है कि आज चाहे वो रूस हो चाहे वो UK हो, चाहे वो United States of America हो सब समझते हैं कि हिंदुस्तान और हिंदुस्तानी के दिल तक पहुँचने का रास्ता सिर्फ नरेंद्र दामुदर्दास मोदी है सब समझ रहे हैं लेकिन राहूल गांदी क्यों नहीं समझ रहे हैं उनको तो बार-बार लगता है कि मोदी जी ने कुछ नहीं करा अगर आप राहूल गांदी से समझ की अपेक्षा करते हैं तो अमीज जी शायद आप भी फिर एक राजनीतिक खुशफेहमी में जीते हैं आप कब से राहूल गांदी से समझ की अपेक्षा करने लगें लेकिन देखे लोगतंतर है तो पक्ष और वेपक्ष दोनों की बात को सुना जाता है एक एतिहासिक घटा होई और एतिहासिक घटा के हम भी साक्षी बने देश में एक नई संसर मिली और सौ साल बाद एक एतिहासिक पलता लेकिन एक बॉयकॉट भी चला उसको उसको लेकर क् जिस तरह की टिप्प्रिया की गई जी कॉंग्रेस ने तो प्रधान मंत्री को पंडित नहरू के चरणों में दिखाने का प्रयास किया एक ट्वीट के जरीए सेंगोल को लेकर विवात खड़ा किया गया ताबूत दिखाया गया भारतिय संसत को आरजेडी द्वारा वाट कि टांक खुद राजनेतिक एक कब्र में हैं वह ताबूत दिखाएंगे तो कहीं न कहीं यह उनकी राजनेतिक शैली का प्रमान देते हैं मुझे ऐसा लगता है कि जब वो देश की संसत का इस प्रकार से अपमान करते हैं तो अपमान मोदी का नहीं है हर उस नागरिक का अपमान है जो देश की सम्विधान को अपना प्रथम अधिकार समझता है अपना प्रथम जिम्मेदारी समझता है मुझे यह भी लगता है कि जिन लोगों ने चलावा किया कि वो पार्लेमंट का बॉयकॉट करेंगे वो क्या आगामी सेशन में पार्लेमंट में अपने पैर नहीं धरेंगे और जहां तक सिंगोल की बात है तो भारत के इतियास को जुटलाना ये तो गांधी खांदान की खासियत है हिंदु धर्म पर कटाक्ष करना ये तो गांधी खांदान की खासियत है जैराम रमेश ने का जैराम रमेश चे बोला ये वाट्सेप उनिवस्टी का घ्यान है अरगर नहरू जी को जैराम रमेश इस प्रकार की अबद्र टिपनी कर सकता है तो सोनिया जी को सोचना चाहिए कि ससुर साहब की बद्नामी करने वाले को वो क्या भी भी मीडिया का चार्ज देंगी ये तो बहु जाने उनका सुसुराल जाने लेकिन एक एक बड़ा पॉंट है सेंगोल को लेकर जब सेंगोल को शतापित किया गया मंत्रोचारण हुआ उससे पहले सर्वधर्म सभा भी हुई लेकिन उसको एक धर्म विशेश के साथ जोडने का प्रियास हुआ उसको लेकर भी एक पॉलिटिक्स है यो टेक उन दाट मैं इतना ही कहूंगे आपने सर्वधर्म की प्रार्थनाओं का वहां उलेक किया मैं एक पार्थी से ब्याही हूँ इंदरा जी भी एक पार्थी से ब्याही थी और जहां तक लीनियेज की बात है तो कहीं ने कहीं गांधी खांदान में पार्थी का वो अंच भी है मैं एक practicing Hindu हूँ और बड़े गर्व के साथ आज कह सकती हूँ कि पार्सी समुदाई की वहाँ प्रार्थना हुई जिसे कहते हैं अशेम वहू वहिस्तामस्ति उस्तास्ति उस्तायमाय या दशाय वहिस्ते अशेम ये practicing Hindu पार्सी धर्म की एक प्रेयर आज आपके सम्मुख हम लो होता है उसका एक चित्रा आपने पार्लिमंट की उस नई संसत की व्यवस्था को लुकार्पित करने से पहले स्वयम देखी है जहां तक हिंदू संतों का सवाल है तो क्यूं कॉंग्रेस पार्टी को हिंदू संतों से इतना परहेज है यह सवाल आक्चुली पूछना ही व्य सत्ता की कुरशी पर बैठकर हिंदू आतंकवादी प्रतीत होता है उनसे मैं अपने समाज के प्रती कैसे सम्मान अपेक्शद कर सकती हूग जो अपनी करनाठ की जीत को हिंदू धर्म के खिलाफ की जीत बताते हैं उनसे मैं कहाँ अपेशा कर सकती हूँ कि वो धर्म के पती आदर का भाव रखे जिन्हों ने राम के अस्तित्व को जुटला दिया जो आज तक एक पग नहीं धरे राम बंदिर के प्रती उनके प्रती मैं यही भावना रख सकती हूँ कि ना मेरे समाज का सम्मान करेंगे ना म विवाद चल रहा है उन्होंने विसरजन का भी आज प्रियास किया फिर नरिष्ट कैत को दे दिये क्या आपको लगता नहीं है भारती दिन्ता पार्टी के लिए कि शासन के लिए सरकार के लिए एक इमेज में बहुत बड़ा डेंट है जिस तरह से पहलवान सड़कों पे ह आपको लगता है कि अगर इस प्रकार का कोई निर्दई निरलज अथ्वा ऐसा कोई कानून पर प्रहार करने वाला काम हम कर रहे होते तो बबीता फोगाट मेरे संग बैठी होती जहां तक कानून की बात है सुप्रीम कोर्ट ने स्वयम इस विशे पर अपनी टिपनी कर दी आपको भाज़पा पर विशुआस नहीं करेंगे वर्तमान में एक इन्बेस्टिगेशन चल रही है जितना कानून मैंने समझा है इन्बेस्टिगेशन में हस्तक शेप करना कानून की मरियादा का उन्गन करना है। तो क्यूं कॉंग्रेस पार्टी चाहती है कि कानून का उलंगन हो, क्यूं कॉंग्रेस पार्टी चाहती है कि निश्पक्ष जाच ना हो, क्यों Congress Party के सरगना और कई नेता ऐसे विशे में नित्रित्यों करते हुए दिखाई दे रहे हैं और उनकी मनशा न्याई संगत ना हो, राजनीती के प्रती हो, ये प्रश्ण तो निश्चेत रूप से वर्तमान में जनता के मद्ध में घूम रहे हैं मैं इतना ही अपील करूँगे कि वो महिला जो कानूनी लड़ाए लड़ती है इनसाफ के लिए उसके पक्षिक की बात कहती हूँ, वर्तमान में जो इन्वेस्टिगेशन चल रहे हैं उसमें कोई हस्तक शेप ना करें ताकि जुडिशल प्रॉसेस किसी भी रूप में आहत ना महतंपूर आपसे क्या आपको लगता है कि खिलाडीों की छाती पर जिस तरह से प्रहंक पुलिटिकल इशू ही है इससे कोई मैं दोराय नहीं रखती हूं एक सांसत के नाते में इतना ही कहना चाहती हूं कि जिस खांदान ने अपने आपको कई रतन दिये कई राष्ट्रिय सम्मान और पुरुसकार दिये उस खांदान की राडनीतिक धरामीथी में सबसे पहली बार पद्मपुरुसकार अगर सामान ने गरीब परिवार की किसी लड़की को मिला तो वो भारतिय खेल के लिए मिला उस लड़की का नाम सुधा है तो जिने इस बात की सुध नहीं थी कि उनके अपने राजनीतिक छेतर में किस प्रकार की बेटियों की प्रतिभा को सम्मानित क किया जाना चाहिए वो अगर यह सारे कटाक्ष अपने राजनीतिक लाब के लिए ना करें तो बैतर लेकिन मैं भी जानती हूं आदत से मश्बूर है निश्चित रूप से करेंगे दुबारा कहते हैं एक महिला होने के नाते निश्पक्ष जाच हो जुडिशल प्रोसेस मे को इबाधा ना बने और जिस केस में स्वयम सुप्रीम कोट अपनी टिपपणी दे चुके हैं